जब बच्चों के टिफ़िन की बात आती है तो मम्मी अपना मैजिक चला देती है, किसी भी तरह से कुछ ऐसा देने के लिए ताकि बच्चे खा के फिट भी रहें, उन्हें नींद भी नहीं आए, खाना भी यम्मी, टेस्टी और डिलीशियस हो और उन्हें फुल डे एनर्जाइज रखे। जी हाँ, जो वो नहीं भी खाना चाहते उन्हें भी छुपा के दे देती है। जैसे कि आज मैं आपके सामने दो रेसिपी लाई हूँ, एक मीठा और एक नमकीन, जो बच्चों के टिफ़िन के लिए एक परफेक्ट रेसिपी है। आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे कुछ मीठा, जिसके लिए हमें डार्क कंपाउंड चॉकलेट चाहिए होगी, केले चाहिए होंगे और कुछ ड्राई फ्रूट्स चाहिए होंगे। यहाँ पे मैंने बादाम को दो पीसेस में स्लिट कर लिया है। अगर आपके पास डार्क कंपाउंड चॉकलेट नहीं है तो आप कैडबरी भी यूज़ कर सकते हैं। चॉकलेट जो कि रूम टेम्परेचर पे रखी होती है बहुत इजीली से कट हो जाती है चाकू की मदद से। ये देखिए, हमने चॉकलेट को कट कर लिया, हमने एक बार लिया था उसका। एक बर्तन में गर्म पानी ले लिया है और उस पर रख दिया है हमने चॉकलेट का बर्तन। बर्तन के गर्म पानी से चॉकलेट अच्छे से मेल्ट होनी शुरू हो जाएगी। उसे जब तक हम मेल्ट होने रखते हैं तब तक हम दूसरी साइड केले से काम कर लेते हैं, क्योंकि हमें बच्चों को छुपा के केला खिलाना है। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत सारे बच्चे फ्रूट्स नहीं खाना चाहते तो मम्मा लोग सोचती है कि उन्हें फ्रूट्स कैसे खिलाएं, तो एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है केले को हम बच्चों को कैसे खिलाएं। केले को छील कर उसे कट कर लीजिए, यानी कि चॉकलेट के अंदर हम केले को छुपा देंगे। बच्चे चॉकलेट बहुत ही प्यार से खाएंगे और जब वो खाएंगे तो उन्हें चॉकलेट के साथ साथ केले का भी न्यूट्रिशन मिलेगा और ऊपर से ड्राई फ्रूट का क्रंच। तीन चार मिनट में चॉकलेट भी अच्छे से मेल्ट हो गई है। ये देखिए फ्रेंड्स, वेपर की वजह से चॉकलेट कितने अच्छे से मेल्ट हो गई है। केला जो कि फाइबर से भरपूर होता है, उसे मेल्टेड चॉकलेट में डिप करिए और बटर पेपर पे ट्रांसफ़र कर दीजिए और उसके ऊपर सजा दीजिए ड्राई फ्रूट्स। ये देखिए, कुछ इस तरह से केले को आपको कोट कर लेना है चॉकलेट में, उस पर ड्राई फ्रूट सजाना है और उसे बटर पेपर पे ट्रांसफ़र कर देना है। दस मिनट में चॉकलेट को फ्रिज में रखिए। चॉकलेट सेट हो रही है फ्रिज में, तब तक हम दूसरी रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। दूसरी रेसिपी के लिए मैंने लिए यहाँ पे आलू। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं आलू उबालना भूल गई थी तो मैंने सब्जी में ये बड़े-बड़े आलू कट करके डाल दिए हैं और उन्हें सेपरेट कर लिया है। साथ में डाला है कसूरी मेथी और कुछ मसाले जैसे कि लाल मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, नमक और थोड़ी सी कलौंजी। मसाले आप अपने चॉइस के डाल सकते हैं, आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं।
सारे मसालों को आलू में डाल के अब हम उसे हाथों से एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे, उन्हें फोल्ड लेंगे और उन्हें अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहे तो ग्रेटर की सहायता से पहले आलू मिक्स कर लीजिए, उसके बाद उसमें सारी चीज़ें डालिए। बट यहाँ मैंने सारी चीज़ें आलू में डालने के बाद उन्हें मैश करा है ताकि अच्छे से सारे इंग्रेडिएंट्स आपस में मिल जाएँ। ये देखिए, आलू का मिक्सचर इस तरह से रेडी हो गया है। कितना अच्छा और डिलीशियस लग रहा है। रेसिपी में हम आलू के साथ साथ पनीर भी यूज़ करेंगे। तो ये मैंने घर का पनीर ही ऐसे कट कर लिया लंबे लंबे पीसेस में। इसे भी हम यूज़ करेंगे ताकि हमें आलू के साथ साथ पनीर का भी फ्लेवर मिले अपनी रेसिपी में। फिलिंग हमारी रेडी है। अब हमें लेना है गेहूँ के आटे की एक बड़ी सी लोई। उसे बड़ी सी रोटी के रूप में बेल लेना है। रोटी पे हम थोड़ा सा घी स्प्रेड कर देंगे हाथों की मदद से। घी को अच्छे से फैला दीजिए और सेंटर में सारी स्टफिंग रख दीजिए। ये जो मिक्सचर बना है फ्रेंड्स, इसमें कसूरी मेथी का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, साथ ही साथ पनीर का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इस तरह से आप इसे सेंटर में रखिए और इसे स्क्वायर के रूप में फ़ोल्ड कर दीजिए। आलू के मिक्सचर को स्प्रेड करने के बाद यहाँ पे मैंने रख दिए हैं पनीर के पीसेस, उस पर डाल दिया है थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और टेस्ट इन्हांस करने के लिए। अब हमें अपनी रोटी को स्क्वायर के रूप में यानी कि ब्रेड के शेप में इसे फोल्ड करना है ताकि एक हेल्दी सा सैंडविच लगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमें दोनों साइड ऐसे फोल्ड करके आपको एक स्क्वायर सा बना लेना है कुछ इस तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से ये फोल्ड हो गया है। अब मम्मी अपना मैजिक ज़रूर चलाएगी। बच्चों को लगेगा कि उन्हें ब्रेड का सैंडविच मिला है, बट यहाँ पे गेहूँ के आटे की रोटी है। इस सैंडविच पे आप गार्लिक बटर स्प्रेड कर दीजिए और फाइनल टच के लिए भी आप ऊपर से थोड़ा सा चिली फ्लेक स्प्रेड कर दीजिए। टोस्टर पे बटर ऐड करके आप अपने सैंडविच को टोस्ट कर लीजिए। ग्रीन लाइट ने इंडिकेशन दे दिया है कि आपका सैंडविच जो कि गेहूँ के आटे की रोटी से बना है, वो बनकर तैयार है। तो इसे खोल के देखते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से क्रिस्प हो गया है। सैंडविच को प्लेट में ट्रांसफ़र करके सैंडविच के शेप में कट करिए और उसकी फिलिंग देखिए, पनीर और आलू से भरी हुई, यम्मिशियस। दूसरी तरफ हमारे चॉकलेट भी स्टेबल हो गए हैं। अब हम इन्हें ट्रांसफ़र कर देंगे। चॉकलेट बनाना चिप्स और गेहूँ की रोटी से बना हुआ सैंडविच एक परफेक्ट रेसिपी बच्चों के टिफ़िन बॉक्स के लिए, उनकी हेल्थ के लिए, उनकी एनर्जी के लिए। डे वन रेसिपी थी आज ये। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है? अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.